बोलिए श्री Prannath प्यारे श्री Satguru महाराज। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारा। श्री महामती कहे ए मोमिनो, भया चर्चा का बखत, अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। तम मेरे प्राण के आत्म के आधार, सर्व शोभा देने योग्य हो श्रीलीला नित्य विहार, श्रीलीला नित्य विहार। बोलिए श्री Prannath. धामधनी के प्यारे एवं लाडले सुंदर साथ जी, आज Beetak Charcha का तेरहवां दिन धामधनी की असीम कृपा असीम मेहर से आज हम तेरहवें दिन में प्रवेश कर रहे हैं। कल के प्रसंग में हमने जामनगर नौतनपुरी की अंतिम लीला को देखा कि तीन तीन युद्ध जो मिराज के जीव ने किया माया के साथ, तो तीन युद्ध में तो वो जीत गए, चौथे युद्ध में जब हार गए, अंतिम मूल स्वरूप ने भी दिल में ले लिया कि अब इंद्रावती ने बहुत कष्ट को देखा, बहुत दुखों को देखा, अब मेरे को अखंड घर का, अपने घर का अलौकिक सुख देना है।
तो धामधनी ने जब दिल में लिया तो यहाँ भी इंद्रावती की आत्म में विचार आया महराज के दिल में कि अब मैं नौतनपुरी वापस नहीं लौटूं और सीधे ही मैं दीवबंदर जाऊं। और वहां जाके हमने कल देखा कि जयराम भाई कंसारा के अंदर बैठी हुई करुणा सखी की आत्मा को कैसे फटकार लगाई, कैसे खंडनी के वचन कहे, जो आज छठे दिन में ये सब वचन हमारे पर घटित हो रहे हैं। और वहाँ व्रजलीला के, रासलीला के और धाम के वचन कह कह कर कैसे समझाया, चौथे दिन की लीला को लेकर कैसे फटकार लगाई और करुणा सखी की आत्मा को जागृत किया और परमधाम का अखंड सुख दिया। और हमने और भी आगे देखा कि अंतिम जब ब्रह्म मुनियों की रक्षा की धामधनी ने अपनी मेहर तले, अपनी नजर तले, अपनी कबाई तले, अपनी मेहर की छत्र छाया में लिया और अंतिम सुंदर साजी हमने जल्द जल्द में ये वहाँ तक के प्रसंग जोड़ दिए, ठट्ठा नगर तक के। लेकिन ये आगे की बात मैंने इसलिए जोड़ी कि जो प्रसंग मुख्य था, प्रमुख प्रसंग था, ये यहाँ मैं आज जोड़ दूंगी, क्योंकि कल साढ़ा पाँच बज गए थे। तो जो अंतिम ब्रह्म मुनियों की रक्षा के फिरंगी पुर्तगाली बादशाह के पास जो चुगलखोर गए, लेकिन धामधनी जहाँ ब्रह्म मुनियों पर जब संकट आता तो अपना अंग को खड़ा कर देते। ये धामधनी ने कल बताया कि पल पल उसकी नज़र तले, उसकी छांव तले हमको रखा है, एक क्षण भी हमको उसकी नज़र से अलग नहीं किया। हम, हम हमारी नज़र धामधनी की ओर नहीं करते, इसलिए दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि हमको जाहिरी मेहर दिखाई दे रही है, बातूनी नहीं दिखाई दे रही है। तो कल अंतिम में जो फितना उठा कि चुगलखोर ने चुगली कर दी है और पूरे नगर में शोर मच गया, कई सुंदर साथ घर में छिप गए, कोई खाड़ी पार करके चले गए, कोई कहे कि भाई हम आए ही नहीं चर्चा में और आना चाहते भी नहीं। उस टाइम पे सुंदर साथ जी बाजूराज तेज कुरी जी का भी अरबी लुटेरों ने अपहरण किया और उसके साथ कई सुंदर साथ बंधन में आए। उसका एक ही कार्य था कि बस ये लोग कई लोगों को लेके जाते थे, फिर पैसा जब हम देते थे तो बस पैसा दे दे तभी वो छुड़ा छोड़ देते थे, बस उसका यही काम था और कष्ट दुख वहाँ नहीं देते थे लोग। तो वैसे अरबी लुटेरों ने बाईजूराज जी के साथ कई सुंदर साथ को जब्त किया, बंधन में ले गए। और उसके बाद सुंदर साथ जी हमने देखा कि वहाँ से कच्छ में थावर भाई का मिलन हुआ, वहाँ भी श्री जी ने खंडनी के वचन किए। उसके बाद हम मंडई प्रागमल भाई कुंवर भाई को मिले, वहाँ भी खंडनी के वचन से समझाया कि सुंदर साथ जी कहाँ तक ये झूठे संसार में माया में आप कहाँ तक उलझते रहोगे। ये माया कभी भी किसी की नहीं हुई है और होने वाली भी नहीं है। आपकी उम्र बीतती जा रही है, ये माया में आपकी पूरी लाइफ, पूरा ही जीवन बीत चुका, अभी तक आपने घर की पहचान नहीं की, धाम धनी की पहचान नहीं की, अपने निज स्वरूप की भी पहचान नहीं की। घर को याद करो, अपने निज स्वरूप को याद करो, धाम धनी को याद करो। आप तो ऐसे ही माया में उलझ गए हो कि आपको लग रहा है कि तो हम तो अनादिकाल से ये संसार ही हमारा है, हम अनादिकाल से संसार में रह रहे हैं और अनादिकाल तक यहाँ ही रहना है, जाना ही नहीं है, हमने तो यही मान लिया है। और ये भी नहीं, हमारा परम धाम से कोई नाता ही नहीं है, मूल निस्बत की पहचान ही नहीं है कि हमारा नाता धाम धनी के साथ क्या रिश्ता है, क्या संबंध है। क्या यहाँ के कोई रिश्तेदार, सगे संबंधी का जो यहाँ का माता पिता भाई बहन जो भी हमारे रिश्ते बच्चे परिवार का जो नाता है, ये नाता हमारा नहीं है। वहाँ का, वहाँ का नाता हमारा जो एक अंगना अंगी का जो है धाम धनी के साथ जो हमारा अंगना भाव का जो सुंदर साजी उसके एक हम अंग है। इसलिए धाम धनी ने बताया कि देख तू निस्बत अपनी, मेरी रूह तू आंखा खोल, ते तेरे कानों सुने हक बका के बोल। तो तू तेरा नाता ही भूल गई कि वापस जाना ही नहीं है, धनी के सामने अपना सिर ऊंचा ही नहीं करना है। आपको तो लग रहा ही नहीं है माया ही सर्वस्व है, ये घर ही हमारा सर्वस्व है, बस यहाँ ही अनादिकाल तक रहना है। ऐसे कई वचनों से फटकार लगाई सुंदर साथ को, कट्टू खंडनी के वचन कहे। आगे हरिवंश भाई अपने लौकिक नाते के भाई थे, अलौकिक नाते के परम धाम की आत्म थी, उसको भी बोला कि जाओ जामनगर नौतनपुरी बिहारी जी महाराज के चरणों में प्रणाम कीजिए और आप ये आत्मा को जगाइए। ये क्या बात है सुंदर साथ जी, हमारे धामधनी वही बातों को लेकर आज हमको समझा रहे कि सुंदर साथ जी आप पल पल धामधनी के चरणों में खाते पीते उठते बैठते, सोपन सुवत जागृत, दम न छोड़े मासू को जाकी असल हक निस्बत। आप तो अपना नाता ही भूल गए हो। हमारे घर में कैसी प्रेम की रीति, हमारा खाना प्रेम का, हमारा पीवना प्रेम का, हमारा सोना प्रेम का, हमारी सब कुछ रहनी प्रेम की थी। परमधाम में क्या था?
हमारी सब कुछ रहनी प्रेम की थी, आज आप सब कुछ भूलकर ये माया में फंसे जा रहे हो, फंसे ही गहरी खाई में जा रहे हो, तो आपने क्या हाल करके रखा है अपना। धामधनी ने हमको क्या धन दिया और हमने क्या पहचान की। धामधनी ऐसे खंडनी के वचन और आत्म को फटकार लगाते लगाते हम सुंदर साथ जी नलिया होकर ठट्ठा नगर पहुंचते हैं। ठट्ठा नगर में नाथा जोशी, वहां नाथा जोशी मिलते हैं। नाथा जोशी का घर ही श्री जी पूछते हैं कि नाथा जोशी का घर किस तरफ है। तब नाथा जोशी से ही भेंट होती है श्री जी की। और नाथा जोशी श्री जी को देखकर इतना आनंदित, इतना प्रफुल्लित, इतना उत्साह अंदर उमंग भर जाता है और खुशी का ठिकाना, मतलब अंदर खुशी समा ही नहीं रही है। और अंदर से सोचते हैं कि धामधनी आपने हमारे पर कितनी कृपा की, हम तो बस अवगुण ही करते रहे, आप तो गुण भरे निधान हो, आप तो गुण के सागर हो, आप हमारे पर बस कृपा ही करते रहे, हमारे अवगुणों की ओर आपने देखा ही नहीं। आप कहाँ से इतना पंथ काट के, कितना रास्ता काट के नौतनपुरी से चलकर और आगे लो तो परमधाम से आके आज हमारी शुद्धि आपने ली ये ठट्ठा नगर में आके। क्या बता रही है नाथा जोशी का, जोशी की कहानी है हमारी सबकी है। सुंदर साथ जी, ये किसकी कहानी है? ये हमारी सबकी है ना। आज हमारे धामधनी पांच दिन की जो प्रत्यक्ष लीला हुई तब तक तो वचन कहते रहे, और आज वाणी के ज्ञानमयी क्लेवर में, ये ज्ञानमयी स्वरूप में साक्षात धामधनी इस स्वरूप साहेब में, ये Tartam-Vani में विराजमान होकर क्या वचन हमको कह रहे हैं। ये नाथा जोशी की बात नहीं है, हम सबको ये पश्चाताप करना है, हम सबको बस अंदर से ये ये पीड़ा लेनी है, ये दर्द लेना है, ये दुख लेना है कि भाई हमने अब तक ये पहचान नहीं की है कि देखो मैं नहीं गई वहां नौतनपुरी, नौतनपुरी से धनी मेरे को लेने के लिए ठट्ठा नगर आए हैं। लालदासी भी नौतनपुरी नहीं गए, श्री जी लालदासी को लेने के लिए ठट्ठा नगर आएंगे। चिंतामणि वहां नहीं गए, श्री जी आज ठट्ठा नगर में चिंतामणि की आत्मा को जगाने के लिए आए हैं सुंदर साथ जी। तो हम हमको नहीं लगी है। अभी हमने एक प्रकरण में सुना ने, है कहाँ भयो जो मुख थे कहियो जब लग चोट न निक्षी फूट।
इसमें बोला, बताया ने कि लगी वाली कछु और न देखे पिंड ब्रह्मांड वाको हैरी नाही, वो खेले प्रेमे पार पियासो देखन को तन सागर माही। कहा तो हमारे लिए, लेकिन हमको नहीं लगी है धनी की, धनी को हम की हमको ल, हमारी लगी है। हम तो ये ऐसा आराम से बस बैठे घर में, सुख चैन से, शांति से, कोई याद ही नहीं आ रही है। या नाथा जोशी अंदर से पश्चाताप कर रहे, मतलब अंदर से अपनी पीड़ा कि धामधनी हमको लेने के लिए आप इतनी दूरी से इतना पंथ रास्ता काट के यहाँ तक ठट्ठा नगर में आए। आज हमारे धनी हर साल एक महीने के लिए आषाढ़ वद पांचम से लेकर श्रावण वद अष्टमी तक जो Beetak Charcha में हमारी रहनी, हमारा आचरण और जो मोमिन जो अगले पहले चले, कैसे चले मोमिन, इसलिए तो कहा सुंदर कि मेरे साथ चले वो तो चले सही, लेकिन पिछले सात कारण ये वाणी कही। ये वाणी क्यों कही गई? सुंदर साथ जी धामधनी ने वाणी में बताया कि कई किताबें करी सात कारण, कई किताबें करी सात कारण, हो भी गाई जगावन, ये सुन के भी ना दौड़िया, जिमी ताबा होसी तिन तिन। क्या बताया कि जब लग भूली वतन तब लग तो ना ही दोष। या जो जिन जिन सुंदर साथ को फटकार लगा रहे ना धनी, उसको बोले कि धामधनी चौथे दिन में भी वही वचन कहकर चले गए, तीन सौ तेरह आत्माएं भी जगाई, फिर क्या हुआ माया में? क्योंकि जयराम भाई ने भी तारतम चौथे दिन में ले लिया था ना सुंदर साथ जी, आप सबको पहचान है। तो यहाँ बता रहे हैं कि नाथा जोशी, और आगे बताया कि जब ठट्ठा नगर में सीजी पहुंचे तो वहां जाके देवे भाई की दुकान पे विश्वनाथ भट्ट भी मिलते हैं, क्योंकि वो बंधन से छूट गए हैं। उसके परिवार के लोगों ने रूपाबाई, राधाबाई सबको छुड़वा दिया है, तो वो भी मिलते हैं, उसके साथ भी कहीं थोड़ी कुछ बातें होती है। और सुंदर साजी दस बारह दिन पहले ठट्ठा नगर में रुकते हैं और उसके बाद वो चलने की अंदर से एक इच्छा करते कि श्री जी कि भाई आगे का जो कार्य है वो संभालना है। धामधनी का अंदर से मैसेज आ रहा है कि भाई इल्हाम दे रहे धामधनी, एक संकेत दे रहे कि जाओ आगे, ये आत्माएं सिर्फ ठट्ठा नगर में नहीं है, और जगह जगह स्थान स्थान पर उतरी है, शहरों में, गांवों में। तो श्री जी आगे जाने की और इच्छा कर रहे हैं कि बस आगे जाऊं मैं और आत्माओं को जगाऊं। और बायजू राज जी भी बंधन में, लुटेरे के बंधन में आई है, तो उसको भी छुड़ाना है। और कई सुंदर साथ भी बंधन में आ गए हैं। सुंदर सा जी, यहाँ दो बात रखनी है और मैं भी बताऊंगी। हमने सोचा या हम विचार करें, ठीक है, कि एक बंधन ये माया का तो है, हम सब यहाँ आए तो बंध गए, ठीक है, माया ने सबको पकड़ के रखा है ना। आज आएगा या फंदबाजी रची माया की, या में सब कोई रहिया उर्जाई, सुनो रे सत के बंजारे। ऐसी यहाँ बा, बाजी रची है, ये ऐसा फंद रचा है कि सब कोई को अनेक अनेक रूपों में बंध गए, ठीक है। मैं एक बात बताऊं, मान लो ये है, ये चंदन की एक कटोरी है, ठीक है, उसने मेरे को पकड़ा या मैंने उसको पकड़ा? ये कटोरी को मैंने पकड़ा या चंदन की कटोरी ने मेरे को पकड़ा? मैंने पकड़ा ना उसको, ये कटोरी ने मेरे को नहीं पकड़ा है, ठीक है। ये माया ने मेरे को नहीं पकड़ा, मैंने माया को पकड़ा है। बोलिए श्री Prannath, समझ में आया? मैंने माया को पकड़ा है, माया ने मेरे को नहीं पकड़ा है। ये हमने मान रखा है कि माया ने हमको पकड़ रखा है, क्या करे दीदी, नहीं निकल पा रहे ना, घर में बच्चे परिवार सबको संभालना, ये करना, गृहस्थी जीवन में है ये करना, थोड़ा ये त्योहार का, ये फेस्टिवल का थोड़ा ये चल रहा है, ये चल रहा है। मैं कल भी सुंदर साथ को बोल रही थी, तो बोले कि क्या करे, माया इतनी प्रबल है तो बार बार पकड़ लेती है। सुंदर साथ जी माया नहीं पकड़ती है। अभी मैंने किसको पकड़ा? मैंने पकड़ा नहीं, माया ने मेरे को नहीं पकड़ा है, ठीक है। समझ में आया प्रैक्टिकल आपको? तो यह तो एक बंधन है, ये संसार, संसार के अंदर जो माया रची गई है ना अनेक रूपों में आपको पकड़ने की माया जो रची गई है ना, उसमें तो हम बंध गए, लेकिन और उसके अंदर एक बंधन है। क्या? आज अरबी लिटोरे ने जो एक और कैद में लिया ना बाजूराज और सुंदर साथ को, तो एक बंधन में भी एक बंधन, माया में तो हम बंधन में है ही, लेकिन उसके अंदर भी और एक बंधन। आज हम कितने बंधन में बंधे हुए पता है क्या? हम गृहस्थी की भी एक, एक ऐसी चक्की है गृहस्थी जीवन कि हम पीसे ही जा रहे, पीसे ही, उसमें भी एक हम एक की तरह तो बंधे ही है। समझ में आया? उसमें भी एक आटे बनते हैं ना, हम जब उसके अंदर अनाज डालते हैं, चाहे गेहूं हो, है, ज्वार हो, उसमें डालते तो क्या बन जाते, उसका आटा बन जाते ना। वैसे भी हम एक गृहस्थी जीवन की चक्की में हम पीस रहे हैं, हमारा भी आटा बन रहा है, हम देख नहीं रहे ना उसकी ओर। समझ में आया?
ऐसी गृहस्थी जीवन की चक्की है कि बस कबीर ने इसलिए तो बोला कि चलती चक्की देख के रहिया कबीरा रोई, दो पाटन के बीच में साबुत बचिया न कोई। बताया ना कबीर ने कि इस संसार में बहुत से जीव आ रहे, अपना जीवन ऐसे व्यतीत सार्थक नहीं होता तो व्यतीत ही हो गया ना। जीते जी, जी, ऐसे जीवन बिता रहे, फिर चले जा रहे, फिर दूसरे आ रहे, फिर जीवन व्यतीत करते जा रहे, फिर चले जा रहे, किसी को अपना पता नहीं कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ और ये संसार और शरीर को छोड़ने के बाद जाना कहाँ है। इसलिए तो धामधनी ने बताया, चलियो जुग जाई रे सुध बिना, चलियो जुग जाई रे सुध बिना, सुध बिना सुध बिना सुध बिना, चलियो जुग जाई रे सुध बिना। मूल प्रकृति मोह अहमति उपजे तीनों गुण, सो पांचों में प्रसरे हुई अंधेरी चौदे भवन, चलियो जुग जाई रे सुध बिना। कल के प्रसंग में हमने देखा ने कि संसार के जीव तो वैसे शुद्ध बिना शुद्ध बिना शुद्ध बिना जा रहे, लेकिन परमधाम की ब्रह्मात्मा के लिए ये बराबर नहीं है। तो ये तो संसार तो एक बंधन है, उसके अंदर भी और एक बंधन, ठीक है। यहाँ का बंधन तो कोई जामीन बीच में पड़ेंगे या किसी की कोई पहचान से, जान पहचान से भी हम छूट जाएंगे, ठीक है। अब्बासी बंदर वाले भैरव सेठ आगे छुड़ाएंगे ना लाहरी दे के सत्तर हजार, ठीक है। तो यहाँ तो पैसे से भी छूटे जा सकते हैं, किसी की पहचान से भी। क्या ये संसार की कैद में किसी की पहचान चलेगी? यहाँ की कैद से छूटना है, क्या पहचान चलेगी यहाँ? कैसे हम छूट पाएंगे यहाँ संसार की कैद से? सुंदर साथ जी, हमारी नजर यहाँ से हटा के कहाँ ले जाना है? धामधनी के चरणों में, उस स्वरूप में, उस श्रृंगार में डूबना है। बस हमारे पास और कोई चारा नहीं है और कोई रास्ता नहीं है कि संसार के बंधन से हम कैसे छूटे।
मैंने कल भी बताया था ना कि दिन का बारह घंटे होते हैं, रात का तो चलो छोड़ दो। बारह घंटे में हम राज्य के चरणों में कितने घंटे बिताते हैं और कितने घंटे हम परिवार, बच्चे, सगे संबंधी व्यवहार में या कोई सहेली सखी या मित्र या गृहस्थी जीवन के कोई कामों में कितने घंटे हम बिता देते हैं और कितने घंटे हम राज्य के चरणों में बिताते हैं। ठीक है, सुंदर साजी धाम धनी हमको यह प्रसंग से यह बता रहे हैं कि जो प्रसंग आ रहा है ना, एक एक प्रसंग हमको फटकार लगा रहा है। क्या कर रहा है कि भाई यहाँ के बंधन से कैसे छुट पाओगे आप, जब तक आपको राज्य की नहीं लगेगी ना। कल मैंने बताया था ना कि हमारे अंदर जो ये सब परिवार के रिश्ते सगे संबंधियों की जो यहाँ एक सब संबंधियां चुभे हैं ना, एक खुते हैं अंदर, उसके लिए हम कितने रो रहे हैं, पल पल मर रहे हैं, मर रहे हैं ना। मेरे को बताओ सुंदर साथ जी, हम धनी के लिए कितनी देर मर रहे हैं? शरीर और संसार और परिवार के लिए तो कोई, हर कोई लोग अपने शरीर और परिवार के लिए तो हर कोई मरेंगे, लेकिन संसार और मानव कल्याण के लिए कौन मर रहा है? या धामधनी ने बताया कि तुम तो अपनी आत्मा की भी अपराधी बन रहे हो, अपने आत्मा को भी दोषी बना रहे हो, अपनी आत्मा के लिए कुछ नहीं कर रहे हो। ये तो इतना समझ लो कि आप क्या कर रहे हो। ये बंधन से आपको कौन छुड़ाएगा? ये धामधनी है सुंदर साजी के हमको छुड़ाने के लिए ये धामधनी आए हैं यहाँ, इसलिए बताया भव सागर की कीने पाई न किनार, भव सागर की कीने पाई न किनार, सो तुम सहजे उतारे पार, सो तुम सहजे उतारे पार। श्री धनी जी के लागू पाए, श्री धनी जी के लागू पाए, मेरे पियू जी फेरा सुफल हो जाए, श्री धनी जी के लागू पाए।
क्या बताया धामधनी ने कि इस भव सागर से कोई पार नहीं पामा, पार नहीं किया किसी ने, सभी मोह सागर में ही डूब गए। मैंने पांच रत्नों को निकाला है, लेकिन आपके लिए मैंने ये माया कितनी सरल बना दी, कितनी सहज बना दी कि बस अपनी सुरता को मूल मिलाव में लगाओ, बस धामधनी का स्वरूप सिंगार दिखेगा। आपके घर में वाणी आ गई। एक एक बातों की धामधनी परम धाम के एक एक कुचे कुचे की, एक एक कण कण की आपको पहचान दे रहे हैं सुंदर साथ जी। तो आज हम क्या कर रहे हैं? यहाँ धामधनी ने बताया कि नाथा जोशी और उसके बाद जो बंधन में छुड़ाने के लिए आगे का श्री जी जो सोच रहे हैं कि मैं आगे जाऊं, लेकिन जब लाठी बंदर से आगे चलते हैं, सत्रह दिन तक नाव आगे बढ़ी, फिर वायु की जो दिशा है पवन की वो उल्टी थी, तो सत्रह दिन के बाद नाव फिर कहाँ आई सुंदर साथ जी? फिर किनारे पर ये आ गई, क्योंकि और दो जो आत्मा ये ठट्ठा नगर में है वो अभी तक जगी नहीं थी, मतलब वहां तक श्री जी पहुंचे ही नहीं थे। तो दो आत्माओं के लिए कौन कौन सी? एक चिंतामणि के अंदर बैठी हुई आत्मा और एक लालदासी के अंदर बैठी हुई आत्मा। तो दो मूल स्वरूप ने पहले से दिल में ले लिया था, इसलिए सत्रह दिन के बाद ये नाव फिर वापस किनारे पर आई। तो सुंदर साथ जी, ये सत्रह दिन क्यों? हम चौपाई भी पारायण की समाप्ति के बाद हम फिर सत्रह चौपाई बोलते, ठीक है, बोलते हैं ना, सत्रह चौपाई हम बोलते हैं। यहाँ भी सत्रह दिन की बात की, ठीक है। ये सत्रह तत्व के सूक्ष्म शरीर की बात भी पौराणिक मान्यता के आधार पर कही जाती है कि एक बार ये जीव ये शरीर छोड़ता है तो जीव के साथ जो सूक्ष्म शरीर जाता है, तीन और स्थूल तो छूट जाता है या जो अंतिम संस्कार हो जाते, उसके साथ सूक्ष्म कारण और महाकारण रूप जीव ये तीनों जाते हैं। तो ये सूक्ष्म शरीर सत्रह तत्व का है। कैसे? तो के पंच महाभूत तो यहाँ छोड़ दिया, पांच तन्मात्राएं, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय और एक मन और एक जीव, ये सत्रह मिलकर ये हमारा शरीर की जो रचना हुई है सुंदर साथ जी, उसमें एक स्थूल शरीर छूट गया तो सत्रह ही तत्व बचे। ये पौराणिक मान्यता के आधार पर बताया। लेकिन ये सत्रह तत्व का अस्तित्व भी जब मिट जाएगा सूक्ष्म रूप में भी, हमारे अंदर कोई भी तृष्णा का, इच्छा का कोई भी सूक्ष्म भी बीज नहीं रहेगा हमारे अंदर। ये उसको बताया योग दर्शन में कि केवल ये अवस्था में जब यहाँ दसवें द्वार में पहुंचते हैं तो भी सूक्ष्म अंदर बीज रह जाता, मतलब ये सूक्ष्म बीज भी न रहे, जिसको कहते हैं असंप्रज्ञात समाधि। और संप्रज्ञात समाधि की चार अवस्था बताई है। तो मतलब असंप्रज्ञात समाधि में सूक्ष्म बीज भी अंदर तृष्णा का नहीं बचता, तो हमारा पुनर्जन्म नहीं होता, मतलब हम भवसागर से पार हो जाते। समझ में आया? हमारे अंदर जब तृष्णा का बीज बनता रहता, कोई भी हमारी अंदर इच्छा बाकी रहती, इसलिए तो बताया ना सुंदर साथ जी रक्त बीज राक्षस करके कि भाई एक रक्त बीज राक्षस को मारे तो जितनी बूंदे रक्त की नीचे खिरती गिरती थी तो और रक्त बीज पैदा हो जाते थे। ये रक्त बीज क्या है? हमारे अंदर जो तृष्णाएं, वासनाएं, इच्छाएं जो बनी रहती है, एक बार जीव ये शरीर छोड़ देता है, जो सूक्ष्म रूप में भी अंदर बीज बने रहते हैं तो हमारे पुनर्जन्म होते हैं फिर। तो ये पुनर्जन्म ना हो पाए सुंदर साथ जी, इसलिए ये भव सागर से हम पार क्यों नहीं होते? मतलब अनेक योनियों में हमको बाहर बाहर जन्म क्यों लेना पड़ता है? तो यहाँ बताया कि सत्रह दिन क्यों लिखा, और यहाँ भी चौपाई में भी बताया है पहले प्रकरण की रास की कि ज्यारे धनी धनवट करे त्यारे बल वेरी ना हरे, वली गया काम सराड़े चढ़े मन चितव्या कारज सरे। यहाँ भी बताया कि और उसके बाद हमारे अंदर जब बीज नहीं बना रहता सूक्ष्म तृष्णा का, इच्छा का, तभी धनी धनवट करेंगे, तभी धनी मेहर करेंगे और अपनी छत्र छाया में वो लेंगे। तो ये बताया धाम धनी ने। वैसे सत्र की बात सुंदर साजी मैंने बताया ना कि एक बॉडी को लेकर ये माया की चौपाई भी बताई कि ये माया ने किसी को नहीं छोड़ा है, त्रिगुण को भी नहीं छोड़ा है। ये ऊपर अबे सुकहु बीजा नाम ते केना लहू, क्योंकि इस भवसागर को त्रिगुण भी पार नहीं कर पाए। ऋषि मुनि कई पैगंबर तीर्थंकर अवतार आए, सब निराकार में शून्य में लीन हो गए, कोई आगे नहीं जा पाए। तो सुंदर साथ जी यहाँ भी सत्रह दिन के बाद ये नाव वापस आई। फिर ठट्ठा नगर में सुंदर साथ जी जब श्री जी फिर अंदर शहर में जाते हैं तो फिर कौन मिलते हैं? नाथा जोशी तो मिले, और बंधन भाई मिलते हैं, ठाकुरी बाई जिंदा दास मिलते हैं, और बंधन भाई अपने घर में श्री जी को ठहराते हैं। और वहाँ चर्चा, चितवनी, सत्संग वहाँ शुरू हो जाता है।
ब्रज की बातें, रास की बातें, धाम की बातें, चर्चा का इतना शोर पूरा शहर में सुंदर साथ जी फैल जाता है, इतना प्रचार प्रसार हो जाता है कि भाई सबको ऐसा लगा, लगता है कि ये ठट्ठा नगर में कौन ऐसे अलौकिक महात्मा आए हैं कि सब लोग वहाँ ही जा रहे हैं। और कई लोग वहाँ आते हैं और धामधनी का शुक्रिया भी मनाते हैं। क्यों? कि धामधनी के मुखारविंद से ऐसी ब्रह्म तत्व की, आत्म तत्व की, आत्मज्ञान की अलौकिक चर्चा जब उस श्री जी के मुखारबिंद से सुनते हैं तो सब उसका शुक्रिया मनाते हैं, उसको धन्यवाद देता है, थैंक्स कहता है कि धामधनी की ये परमात्मा की कृपा से ही हमको ये सुख ठट्ठा नगर की धरती पर ये अलौकिक ब्रह्म ज्ञान सुनने को मिल रहा है। सुंदर साथ जी, तब ये जब शोर मचा पूरा शहर में, तब सुंदर साथ को पता चला कि वहाँ एक चिंतामणि नामक कबीरपंथी अनुयायी है जो यहाँ के गादीपति आचार्य बनकर बैठे हैं। तो सुंदर साथ ने बताया कि भाई श्री जी चलो ने हम वहाँ भी जाके मिले। एक कबीरपंथी पंथी अनुयायी चिंतामणि नामक एक आचार्य है। तो श्री जी ने बोला चलो जाइए, हम वहाँ वहाँ जाइए, ठीक है, उसके पास कोई ज्ञान सुनिए जिसके अंदर कौन बैठा है, अक्षरातीत, ठीक है, धाम के धनी है, प्राण वल्लभ Prannath बैठे हैं मिराज की महामती के धाम दिल में। अभी भी हमने अगले प्रसंग में भी सुना सुंदर साथ जी, तो इस बात से हमको यह समझा रहे धामधनी कि दूसरे की बात को कितनी धैर्य रखकर श्री जी सुन रहे देखो, और अंदर से एक इच्छा भी करे नहीं चलो उसको भी हमारा बनाना है ना, सबको ये शुद्धि देनी है, सबको ये पहचान करवानी करवानी है ना, परम धाम की, दिव्य परम धाम की, एक अखंड धाम की, एक परमात्मा की, तो पहले उसकी सुने हम, चलो वहां जाइए। तो सुंदर साथ जी थोड़े सुंदर साथ को लेकर श्री जी कहाँ पहुंचते हैं? चिंतामणि के पास पहुंचते हैं। चिंतामणि के पास जब पहुंचे तो चिंतामणि ने सुंदर साथ जी जब श्री जी को देखा तो इतना आनंदित हुए, इतना अंदर से उत्साह अंदर भर गया और बोले कि आप आप कहाँ से आए हो महात्मा जी, आपके चरणों में मेरा प्रणाम, आप कहाँ से आए हो? तो श्री जी ने बोला कि मैं दूर प्रदेश से आया हूँ और आपकी कोई अगाध ज्ञान है आपके अंदर और आपके अंदर कोई अलौकिक ज्ञान की चर्चा सुनने के लिए मैं आया हूँ। तो उसने बोला कि ठीक है, चिंतामणि ने भी बोला कि भाई आप अलौकिक ज्ञान की चर्चा सुनना चाहते हो तो मैं कुछ चर्चा बताऊं, और आपके अंदर कोई ऐसा अलौकिक ज्ञान है तो आप कोई अलौकिक ज्ञान की चर्चा सुनाइए। तब जाके चिंतामणि ने बोला, कहो तो मैं आपको चतुर्भुज का दर्शन कराऊं या सहस्त्र फेन वाले शेषनाग जो नारायण, शेषनाग पे नारायण जो विराजमान है उसका दर्शन कराऊं, या ज्योति स्वरूप का दर्शन कराऊं। आप बोलिए, आप जो भी इच्छा करते हो वो मैं दर्शन कराऊं। तो श्री जी तो वैसे ही शांति से सुनने लगे। अंतिम जाके बोलेंगे, यहाँ श्री जी ने बोला कि आप सुनाइए। तब चिंतामणि ने शुरू किया कि चतुर्भुज स्वरूप का जो बात शुरू की कि चतुर्भुज स्वरूप क्या है। हम पौराणिक मान्यता के आधार पर सुंदर साजी चतुर्भुज चार भुजाएं, विष्णु भगवान की चार भुजाएं, चार हाथ है, और चतुर्मुखी ब्रह्मा जी का चार मुख है। वैसे शिव जी के तीन नेत्र है। वैसे हमारी जो आलंकारिक रूपक अलंकार में जो ये बताया है, लेकिन वास्तविकता कहीं अलग है। तो यहाँ चतुर्भुज की बात की चिंतामणि ने। चिंतामणि ने बताया पौराणिक मान्यता के आधार पर तो ब्रह्मा, विष्णु और महेश त्रिगुण को देवता कहा जाता है, और यहाँ वैदिक मान्यता के आधार पर ये सृष्टि जब उत्पन्न हुई, जब पैदा हुई नारायण के संकल्प से, तब प्रारंभिक ऋषि कहे जाते हैं ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश ये सांकल्पिक सृष्टि के ये आदि ऋषि मुनि है। सुंदर साजी जब सृष्टि उत्पन्न हुई, जब जम्मू कश्मीर और तिब्बत के जो इलाके हिमालय के पर, वहाँ से पहले आदि सृष्टि उत्पन्न हुई। और वहाँ जब सृष्टि उत्पन्न हुई, जब जब जनसंख्या बढ़ती गई तो जनसंख्या की रक्षा के लिए, ये जन समूह की रक्षा के लिए, विष्णु भगवान को पालन पोषण के लिए ये ये सेवा दी गई। और सुंदर साथ जी आगे भी बताया कि विष्णु भगवान को ये सेवा दी गई। और ब्रह्मा जी भी आज हम वैदिक मान्यता से देखेंगे तो जो तप कर रहे पुष्कर द्वीप में, हिमालय में भी ये तप कर रहे हैं। वैसे विष्णु भगवान का भी महेश्वतंत्र पुराण संहिता में लिखा हुआ है कि वो भी एक ध्यान कर रहे हैं, तो एक ऋषि है, उसको देवता भी पौराणिक मान्यता के आधार पर कहा गया है। और सहस्त्र फेन की जब बात चली तो हजार फेन वाले, सहस्त्र मतलब सहस्त्र शीशा करके बताया कि हजार फेन वाले जो एक सर्प है उसकी फेन पर एक राई के दाने के ऊपर ये पृथ्वी पूरी टिकी हुई है। तो वहां सुंदर साथ जी एक प्रश्न खड़ा होगा, क्या कि पृथ्वी से तेरह लाख गुना तो सूर्य बड़ा है, तो जो पृथ्वी उसके सिर पर एक राई के दाने की जगह पर टिकी हुई है, तो ये सूर्य चंद्र नक्षत्र ये कहाँ टिकेंगे, ये कहाँ स्थिर रहेंगे? तो ये भी सुंदर साथ जी एक रूपक अलंकार के माध्यम से समझाया गया है। और आगे बताए तो ज्योतिष स्वरूप की जो बात कही, तो ज्योतिष स्वरूप में क्या बताया? तो ज्योतिष स्वरूप में बताया कि ज्योतिष स्वरूप जो आज के निराकारवादी मान्यता वाले लोग हैं, चाहे बौद्ध धर्म वाले हैं, आज ब्रह्मा कुमारी मत, वो शून्य में ही एक बिंदु में अपना ध्यान करते हैं। तो ज्योतिष स्वरूप निराकारवादियों और Adi-Narayan को एक शून्य में ध्यान करके उसको बोलते कि ये ज्योति स्वरूप का दीदार हुआ। लेकिन सुंदर साथ जी ये ज्योति जो ज्योति स्वरूप की बात कही और शेष साई नारायण की बात कही और चतुर्भुज की बात कही और आगे भी एक बात कही कि जिलमिल ज्योति और अनहद नाद। आगे भी चिंतामणि ने बताया कि भाई झिलमिल ज्योति के अनहद नाद को सुनना है क्या? तो यहाँ भी झिलमिल ज्योति क्या है और आगे अनहद नाद क्या है? तो यहाँ बताया कि जब यहाँ भ्रकुटी में ध्यान करेंगे तो निरंजन की भ्रकुटी में शयन कर, संयम करेंगे, ध्यान साधना लगाएंगे तो यहाँ निरंजन का आपको साक्षात्कार होगा। या आगे जब त्रिकुटी जहाँ त्रिवेणी संगम होते हैं, इंडा पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी का, तो वहाँ ओहम शब्द का होता है। और आगे ज्योति स्वरूप का भी उसमें ही साक्षात्कार हो सकता है वहाँ संयम करने से। और ज्योति स्वरूप के साथ दस अनहद नाद भी सुनाई पड़ते हैं। क्या क्या? तो के ताल, मृदंग, झांझ, डफली, वीणा, सहनाई, किंकिण, ऐसे दस नादों का आवाज भी आता है। तो ऐसी बात किसने रखी सुंदर साजी? चिंतामणि ने। किसने रखी? चिंतामणि ने रखी। तब जाके श्री जी ने बोला कि चिंतामणि जी, ये बात तो ये निराकार तक की है, नारायण अक्षर ब्रह्मांड तक की है, Adi-Narayan ओम प्रणव ईश्वर तक की है। मेरे को तो ये नहीं सुनना है। जब मौका मिला ने, अवसर मिला ने, तभी तब तक तो सुना। जैसे जूनागढ़ में हरजी व्यास के मुख से दो महीने तक सुना, जब एक चौरासी लाख हीरे के मंदिर की जब बात आई तभी प्रहार किया नहीं। यहाँ भी बोले कि चिंतामणि ये बात तो निराकार नारायण तक की है, उसके आगे मेरे को तो क्या सुनना है। अवलौकिक ब्रह्म तत्व, ब्रह्म और माया का निर्णय करके हमको ये ब्रह्म क्या है और माया का स्वरूप क्या है, ये मेरे को अलग करके बताइए ने, वो स्पष्ट करके हमारी आत्मा के अंदर प्रकाश कीजिए। किसने बोला? श्री जी ने बोला। तब जाके चिंतामणि ने बोला कि ठीक है चलो, मैं कबीर का कुछ ज्ञान सुनाऊं, वो तो बेहद की वासना है ने, मैं आगे जाके कबीर के बारे में कुछ आगे का और अवलौकिक ज्ञान सुनाऊं। तो सुंदर शाह जी कबीर की एक साखी पे उसने सुनाया चिंतामणि ने कि कोडी से हीरा भया, हीरा से भया लाल, आधा भक्त कबीर है पूरा भक्त कमाल। कोडी से हीरा भया। फिर देखो श्री जी का धैर्य, फिर जब समय मिलेगा फिर क्या करेंगे, मौका मिलेगा तभी फिर श्री जी उसका ऊपर जो बोलेंगे कि भाई ये नहीं सुनना है, आपने क्या पहचान की है। यहां बताया कि कोडी से हीरा भया। कोडी कौन है? तो बताया कि जो कबीर के माता पिता है वो माया के जीव है, मतलब कोडी के समान एक माया के जीव है, वो ज्ञान से रहित है, उसके अंदर कोई ज्ञान, अध्यात्म ज्ञान की सुगंधी नहीं है, तो उसको कोडी कहा गया। और उसके पुत्र कौन है? कबीर। तो कबीर को एक हीरा कहा गया। और उसके भी पुत्र कौन है? तो के कमाल। तो कमाल तो एक माणिक के रत्न के समान कहा गया। तब जब ये बोला तो आगे श्री जी बताएंगे, लेकिन यहां श्री जी ने बोला कि अरे चिंतामणि, आपका चित्त तो स्थिर है ना, आपकी बुद्धि बुद्धि की जो सोच है, आपने क्या विचार के बोला? आपको पहचान है कबीर कहाँ का है, आत्मा कहाँ की आत्मा है, उसकी पहुंच कहाँ तक की है? वो तो अखंड की आत्मा है, ईश्वरी सृष्टि है, उसकी पहुंच बेहद तक योगमाया ब्रह्मांड की है। कबीर पंचवासनाओं में ने सुखदेव, सनकादिक, कबीर, शिव और महाविष्णु। और कमाल ये छोटे से एक माया के जीव है। आपने क्या पहचान की? आपका चित्त स्थिर नहीं है। आपने कोई माया और ब्रह्म क्या है ये आपने जाना ही नहीं है। तब आगे और बोला कि भाई इसलिए ये कबीर को आधा भक्त कहा गया और कमाल को पूरा, क्योंकि कबीर की आत्मा तो योग माया ब्रह्मांड की है, लेकिन कबीर गृहस्थी जीवन में है ना, गृहस्थी जीवन में, इसलिए वो आधे माया के भक्त है, लेकिन पूरे ये अखंड योग माया के भक्त है। फिर कमाल ये तो पूरे ही माया के भक्त है, पूरे ही माया में ही है। कबीर तो परम अखंड योग माया की आत्मा है। तब यहाँ जाके जब समझाया तो इस बातों को लेकर आपने ये समझ रखा कि कबीर है वो आधे भक्त है और कमाल पूरे भक्त है। क्यों? एक कहावत कही जाती है कि क्या कहावत है? एक बार कबीर जी घर में नहीं थे, तब उसके घर में किसी ने बहुत, कोई राजा के एक राजकुमार बहुत से धन संपत्ति अपने बैलगाड़ी में या घोड़े पर कई ऊंट पर सवार होके कई धन संपत्ति लेकर आ रहे थे और आके कबीर के घर में सब चीजें धन संपत्ति उतार दिया। तभी उसकी पत्नी लोई और कमाल दोनों थे, तो दोनों ने रात को बात, दिन को बातचीत भी कर ली कि देखो कितने धन हमारे घर में उतरे हैं, ये राजा के राजकुमार ने उतार दिया है। ये धन से एक चेक सेक चल्ली के विचार करने लगे कि हम ये धन के ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ऐसे विचार करने लगे। तब तक तो शाम होने लगी। जब शाम हो गई तब शाम को कौन आए घर पे? कबीर जी आए। कबीर ने देखा कि इतने धन संपत्ति ये घर में कहां से आ गई? जहां कबीर है वहां धन संपत्ति नहीं रहेगी, जहां धन संपत्ति है वहां कबीर घर में नहीं रहेगा। जाओ लोई और तुम कमाल, ये सब धन संपत्ति बाहर निकाल दो, रास्ते पे फेंक दो।
घर के बाहर फेंक दो। तब बहुत डिस्कस हुई, लेकिन पहले तो ये मान नहीं रहे थे। बार बार कबीर जी ने बोला तो कमाल ने सब धन संपत्ति, हीरा जवाहरात जो भी आए थे रास्ते पे फेंक दिया। सुबह को जो लोग वहां से पसार होते थे उसने देखा कि देखो कबीर तो अपने को एक पहले से बोल रहे थे कि भाई मैं गरीब हूं, ऐसे एक नाटक कर रहे थे, देखो ये तो आधे भक्त है और कमाल तो उससे भी आगे है, क्योंकि जो धन संपत्ति उसके घर में थी, इतनी धन संपत्ति कबीर ने अंदर जमा करके रखी थी और बाहर तो अपनी गरीबाई बताते रहते थे। उससे भी आगे कमाल है कि इतनी धन संपत्ति उसने रास्ते पर फेंक दी। देखो तो वो उससे भी आगे, इसलिए कमाल पूरा भक्त है। तो उस बातों को लेकर एक कहावत चल पड़ी कि कबीर आधे भक्त है और कमाल पूरे भक्त है। ऐसा वास्तव में नहीं था सुंदर साथ जी। तो यहाँ ये बात जब चिंतामणि ने श्री जी के सामने रखी, तब चिंतामणि के अंदर जोश आया। क्या आया? सॉरी, श्री जी के अंदर जोश आया और चिंतामणि को बोला कि चिंतामणि, आपको हीरा तो मिल गया, लेकिन जोहरी किसी ने नहीं बनाया। क्या बोला? हीरा तो मिल गया, लेकिन आपने किसी ने जोहरी नहीं बनाया, क्योंकि हीरा को परख, परखने वाला कौन होता है? जोहरी होता है। इसलिए सुंदर साथ जी, ये बात किसकी है? मैंने सोचा प्रसंग पहले पूरा कर दूं। ये बात हमारे लिए है। हमको वाणी रूपी हीरा तो ये मैं हीरा के समान नहीं, समान सेम करती सुंदर साथ जी, लेकिन आज कहना दुख के साथ पड़ा है कि ये अमोलक धन, ये रत्नों तो कदा, कदाचित ये यहाँ के जड़ पृथ्वी के ये बस एक कोयले से बना हुआ हीरा है, इसके साथ मैं उसका समान या सेम नहीं कर सकती, लेकिन यहाँ की जो ऊंचे से ऊंची चीज है, यहाँ के हीरा लो या कोहिनूर हीरा लो या प्लेटिनियम धातु लो, जो भी लो सुंदर साथ जी, उससे ऊंची चीज इस ब्रह्मांड में कोई नहीं है। सागर लो तो राज्य का दिल एक सागर बड़ा है। वैसे कई कई चीजें परमधाम की समान यहाँ सेम की, लेकिन सुंदर साथ जी मैं दुख के साथ कह रही हूँ कि ऐसे रत्न समान ये वाणी मिली। आज हमको परख जोहरी बताया ने कि परख कौन करता है? जोहरी करता है। तो आज हम ये जोहरी नहीं बने कि वाणी की चौपाइयों की हम पहचान कर सके कि धाम धनी ने अपने दिल का क्या राज खुला है, क्या रस धाम धनी पिला रहे। खिलवत में जाके बताया ने कि साकी पिलावे शराब, साकी पिलावे शराब, रूहे प्याले पीजिए, ये हक इसक का आब जो भर भर प्याले पीजिए। साकी कौन बनकर आया है? स्वयं हमारे धाम के धनी। वो ऊपरी ऊपर मतलब पैदर पे पैदर, पैदर पे पैदर, ये इश्क का प्याला धाम धनी पिला रहे हैं। यह साकी पिला रहे, रूहे प्याले पीजिए। हे सुंदर साजी, ये धाम धनी के दिल का जो प्रवाहित प्रेम का रस है, ये आप बस भर भर कर पी आलिया पी लीजिए। आपको ये अवसर मिला, ये समय मिला है। धामधनी यहाँ आपको बता रहे सब सुंदर साथ को और आगे लेके जा रहे कि हे चिंतामणि, जोश आया ना श्री जी को कि आपका चित्त स्थिर नहीं है, बुद्धि भी आपकी ठिकाने नहीं है, आपने क्या पहचान की? मैं आपको एक साखी पर आपको स्पष्टीकरण करके मैं बताता हूं। तो आगे जाके श्री जी जो उसकी राह कबीर भी देख रहे थे, सुंदर साथ जी, उसने बोला था कि साखी का जो कोई विवरण करके उसका स्पष्टीकरण खुलासा करके मेरे को जो बताएगा वो मेरा Satguru होगा, मैं उसका चेला होगा। तो ये बात को लेकर श्री जी ये साखी का स्पष्टीकरण कर, करते हैं कि एक पलक से गंग जो निकसी हुआ चौदिस पानी, उन पानी से दो पर्वत ढपे दरिया लहर समानी, उड मक्खी तरवर पर बैठी बोलत अमृत बानी, उन मक्खी को मक्खा नहीं बिन पानी गर्भानी, तीन गर्भे गुण तीनों जाए हो पुरुष अकेला, कहे कबीर हो पद को बूझे सो Satguru में चेला। ये साखी का, ये पद का श्री जी अभी स्पष्टीकरण करने जा रहे। सुंदर सा जी सुनिए, आज अब तक कबीर के जो बीज ग्रंथ से लेकर कभी भी किसी ने, कई Satguru है उसमें भी हो गए, लेकिन किसी ने ये स्पष्टीकरण नहीं किया था, ये खोला नहीं था उसका भेद। क्योंकि क्यों नहीं खोला था? अभी तक ये Tartam-Vani नहीं आई थी ने। जब तक ये वाणी संसार में नहीं आई थी तब तक सब शास्त्रों का भेद, सब शास्त्रों का मायना, सब शास्त्रों का गुज रहस्य कोई भी खोल नहीं पाए थे। इसलिए तो Satguru धनी देवचंद्र जी को जब तीसरा दर्शन हुआ ने, तभी बोला ने कि ये भागवत गीता का रहस्य आपसे खुलेगा, अभी तक किसी ने नहीं खोला है। बोला ने ये भागवत कागज कलाम तुम्हारा, और कोई न खोल सके जो मिले खलक आम, क्योंकि ये रहस्य किसी से नहीं खुलेगा जब तक ये निष्कलंक बुद्ध स्वरूप नहीं आएंगे, जब तक ये पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की आवेश की शक्ति संसार में नहीं आएंगे, जब तक कते परंपरा की ओर से हम देखें तो बोला कि स्वयं खुदा ताला ये नई इमाम मेहंदी नहीं आएंगे तब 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 तक ये Veda और कतेब के ये मायने किसी से खुलेंगे नहीं। सुंदर साजी, तो अब तक उस पर पर्दे पड़े थे, ऐसा नहीं है। Veda ओं तो कई ऋषि मुनियों ने, कई विद्वानों ने उसको पढ़ा, उसके अंदर जाना मतलब डूबना भी किया, और ऐसा नहीं उसके अंदर स्वाध्याय किया, चिंतन किया, मनन किया, लेकिन उसका जो गुज मायना था वो समझ नहीं पाए कि Veda ओं के अंदर भी हमारी साक्षियाँ है, उपनिषदों, उस व्याख्यान ग्रंथ उपनिषदों के अंदर भी हमारी साक्षियाँ है। जब तक ये Tartam-Vani इस संसार में नहीं आई थी, वो धामधनी ने वाणी में बताया कि बड़े बड़े पहाड़ जैसे बनकर जो गादीपति आचार्य बैठे हैं ना, और जो धर्म ग्रंथों का एक दावा लेकर कि हम इस संप्रदाय के एक वरिष्ठ है, एक धर्मगुरु है, एक गादीपति है, लेकिन एक सुर असराफिल फूकेंगे ना तभी ये रुई की माफक उड़ जाएंगे। तो यहाँ क्या हरजी व्यास का एक किस्सा तो खत्म हुआ, यहाँ दूसरा आचार्य सामने आया, ठीक है। तो यहाँ भी श्री जी के सामने जब चिंतामणि बैठे हैं, गादीपति आचार्य बनकर बैठे हैं ना, अभी श्री जी जब ये साखी का स्पष्टीकरण करेंगे, भेद खोलेंगे, उसके अंदर कौन बैठे हैं? स्वयं अक्षरातीत की आवेश शक्ति बैठी है सुंदर साथ जी। तो एक पलक से गंगजो निक्षी। परमधाम कैसा है? सत चिद और आनंद के स्वरूप है, सचिदानंद। परमधाम सत और परमधाम में इस सतचिद और आनंद की लीला हो रही है। यहाँ असत, जड़ और दुख की लीला हो रही है। परमधाम में सत, चिद और आनंद की लीला हो रही है। एक एक कण में सत चिद आनंद की लीला हो रही है। तो सत स्वरूप अक्षर ब्रह्म और आनंद स्वरूप श्यामा जी, और श्यामा जी के अंग सुंदर साथ नूर के नूर जो नूर है। तो यहाँ बताया कि परम धाम की सतचिद आनंद की लीला, तो चिदगन स्वरूप स्वयं श्री राज जी, वहां स्वलीला अद्वैत भूमिका है। तो चिदघन स्वरूप श्री स्वयं राज जी, और राज जी की दो पल के क्या तो के आनंद और प्रेम और आनंद। तो प्रेम कौन है? तो के राज्य का दिल जो अनंत प्रेम का सागर है, गंजान गंज इश्क का सागर है, और उससे ही तो आनंद प्रकट हो रहा है वहां। तो वहां प्रेम और आनंद की लीला संपादित होती रहती है परम धाम में। तो ये दो पल के राज्य की है। और राज्य के दिल में इच्छा क्या हुई? तो ये मेहर का दरिया दिल में लिया, तब रूहों को खेल देखन का उपजिया ख्याल। पहले लई हक के दिल में, ता पीछे आई माहे नूर, ता पीछे हादी रूहन में यो कर हुआ जहूर। यहाँ क्या बताया कि स्वलीला अद्वैत परम धाम में धामधनी रोज हमको कितना लाड करते थे, कितना प्यार करते थे। 25 पक्षों के अनेक रूपों में धामधनी का स्वरूप बनकर, स्वरूप जो अनेक रूपों में कीड़ा कर रहा था, लीला कर रहा था, वो पूर्ण पहचान हमने परम धाम में नहीं की थी। शाम को भी श्रीवास्तव जी, अनिल श्रीवास्तव जी हमको बता रहे थे भैया कि हमने पुखराज के साथ कभी भी बात नहीं की थी। पुखराज है ये तो पता था, हम वहाँ लीला करने के लिए भी जाते थे, मानिक पहाड़ में भी जाते थे, लेकिन यह पता नहीं था कि पुखराज यही राज्य के स्वरूप है, उसके साथ हमने कभी भी बातचीत नहीं की थी। सुंदर शाह जी वो पहचान देने के लिए, वो पूर्ण पहचान देने के लिए धामधनी ने और एक लाड किए। 25 पक्ष का लाड तो वहां रोज ही करते थे, लेकिन 26वां पक्ष हमने कभी भी देखा नहीं था। बोलिए श्री Prannath. तो राज्य कहाँ लाए हमको? ये 26वें पक्ष में, ठीक है। कहाँ लाए? 25 पक्ष में तो रोज ही लीला हम करते थे। जब तक राज्य के दिल में इच्छा नहीं होती थी तब तक परमधाम में कोई कार्य, कोई लीला संपादित नहीं होती थी। इच्छा परमधाम में इच्छा शब्द नहीं है, लेकिन यहाँ की शब्दों के भावों में बताने के लिए धामधनी की इच्छा रूपी गंगा, मतलब इच्छा जब अंदर हुई तब ये इच्छा जब बाहर आई तो हुक्म बन गया। क्या बन गया? हुक्म। और परमधाम कैसा है? हमारा तीसरा सागर क्या है दीदी? हमारा तीसरा सागर क्या है? नूर, नीर और क्षीर। क्षीर सागर मतलब वाहदत, एक दिली का। तो परमधाम में एक दिली है ना, यहाँ एक दिली नहीं है। तो पूरा परमधाम में ये बात फैल गई। जब धामधनी ने दिल में लिया ने, मैं और एक लाड करूं मेरी रूहों के साथ, परमधाम में बात फैल गई तो अक्षर ब्रह्म रोज ही धनी के दर्शन करने के लिए आते थे, चांदनी चौक से वापस लौट जाते थे। सुंदर साथ जी, जब धाम धनी को ये खेल दिखाने की इच्छा हुई ने, और अक्षर ब्रह्म को भी पता ही नहीं था कि रंग माहौल में क्या लीला आनंद और इश्क की हो रही है। निस दिन रंग माहौल में साथ श्यामा जी श्याम, याद करो सुख सब अंगो जो करते आठों जाम। अक्षरातीत के माहौल में प्रेम ईसक बरत, सो सुधया अक्षर को नहीं जो किन विध के कर। अक्षरातीत के माहौल मतलब हमारे माहौल, अक्षरातीत कोई अलग थोड़ी है। हमारी जो दरगाह रंग माहौल नवभौम और दसवीं आकाशी वाला जो हीरे रत्नों से जड़ावकारी चित्रकारी किए हुए झलकारो झलकार करते हुए एक भौम ऊंचे चबूतरे पर नौ भौम दसवीं आकाशी वाला रंग माहौल, उसमें जो सुंदर साथ जी प्रथम भूमिका में मूल मिलावा, दूसरी भूमिका में रसोई की हवेली प्रथम भूमिका में और मूल मिलावा, दूसरी भूमिका में खड़ोकली और भूल भुनौली के मंदिर, तीसरी भूमिका में परसाल जरोखे और चौथी भूमिका में नीरज की हवेली, चौथी चौरस हवेली, पांचवी भूमिका में रंग पर वाली मंदिर और हमारे सयन के जो दो पुड़े, त्रिपुड़े, चौपुड़े और हवेलियों के मंदिर, और छठी भूमिका में सुखपाल और तख्तरवे, सातवीं भूमिका में दो ताड़ी झूले, आठवीं भूमिका में चार ताली झूले, नौवीं भूमिका में दूर दर्शिका जिस दिशा में बैठकर धामधनी रूहों को शोभा का वर्णन करते हैं, लीला का वर्णन करते हैं, वो दसवीं आकाशी चांदनी। तो उसमें जो तीसरी भूमिका से रोज सुबह को धामधनी पशु पक्षियों को, जानवरों को दर्शन देते थे। आप जो परिक्रमा ग्रंथ के त्रीजे प्रकरण में सुंदर धाम वर्णन में भी आता है। त्रिजी भौम की जो साल ठोर बड़े दरवाजे विशाल, धनी आवत है उठी प्रात, वन सिंचत अमृत घात।
पशु पंखी का मुजरा लेवे, सुख नजरो सब अंग दे। सुंदर साथ जी, तीजी भूम की परसाल से धाम धनी, चाहे मेहर सागर एक छोटी वृत्त के आधार पर बताया है कि 25 करोड़ योजन दूरी पे है, वहां भी कोई पशु पक्षी है, प्राणी है, वहां तीजी भूम की परसाल से धामधनी अपने नेत्रों की प्रेममय दृष्टि से, अमृतमय दृष्टि से वहां सिंचन करते थे। वहां कोई दूरी नहीं है, वहां तो नजदीक ही नजदीक है। तो वैसे पशु पक्षियों को भी दर्शन देते थे। और चांदनी चौक में अक्षर ब्रह्म भी उस सत्ता का स्वरूप, स्वरूप एक लीला दो ही, एक ही किशोर स्वरूप है, लेकिन लीला दो प्रकार की करते। एक बाल जैसे बालक करते, ऐसी एक लीला होती है, और एक किशोर भाई की लीला है। तो वैसी लीला में सुंदर साथ जी बताया कि अक्षर ब्रह्म रोज ही आते थे, लेकिन अक्षर ब्रह्म को पता नहीं था कि अक्षरातीत के माहौल में प्रेम की और आनंद की क्या लीला हो रही है। और सखियों को ये पता नहीं था कि नैन के पावे पल में इशारत, कई कोट ब्रह्मांड उपजत खपत। ए अक्षर ब्रह्म जो है एक पल में ऐसे कई माया के करोड़ों ब्रह्मांड बनाते हैं और मिटाते हैं। ये सखियों को मतलब हमको ये पता नहीं था। तो दोनों की इच्छा की पूर्ति के लिए धामधनी ने मेहर का दरिया दिल में लिया। हम क्या मानते हैं कि धामधनी ने दुख क्यों दिया? यहाँ तो धामधनी बता रहे कि मेहर का दरिया दिल में लिया। सुंदर सा जी धामधनी क्या कह रहे कि दुख आपने तो જ થાય છે, जो संसार की जी अति भारी जी, जो निज घर को याद करो तो दुख आपने कुछ भी नहीं करेगा दुख हमको। लेकिन दुख कब लग रहा है? जब हम बार बार संसार की ओर कहीं भी जगह हमारा हाथ हम डालेंगे तो वहां तो बिच्छू डंस देगे ही देगे। संसार क्या है? पूरा ही जहर के समान है। यहाँ बताया कि धामधनी ने तो मेहर का दरिया दिल में लिया है। और आगे दोनों को इच्छा हुई, कौन? अक्षर ब्रह्म और आनंद श्यामा और सखियाओं को, श्यामा जी और सखियाओं को। तो ये दोनों को इच्छा, क्योंकि वाहदत में सब अंदर प्रसर गए, जो धामधनी की इच्छा रूपी गंगा, तो एक दूसरे ने इसलिए कहा कि अक्षर और शयन को आदि अनादि फल कहियो सोई। तो यहाँ दोनों को ये इच्छा हुई और धाम धनी ने क्या बताया आगे कि एक पलक से गंग जो निक्षी हुआ चौदीस पानी, उन पानी से दो पर्वत ढपे, दोनों पर एक माया के आवरण पड़ गए। तो दोनों जो परम धाम और अक्षरधाम से देख रहे थे और क्या देखने लगे अपने को? पहले हम ब्रज में आए ने, पहले हम ब्रज में आए तो हम गोपिका के रूप में हम देखने लगे। थे कहाँ? और थे अभी भी है, ये कोई भूत नहीं बना है, मतलब पास्ट नहीं हो गया। वहां तो हमारी लीला अखंड अनादिकाल से चालू ही है। वहां बैठे हैं कहाँ बच्चों, हम कहाँ बैठे हैं? मूला मिलावे में, धाम धनी के चरणों में। लेकिन यहाँ कितने साल बीत गए और हमको पहले हमने गोपिका के रूप में देखा ब्रज में, फिर रास में गए, आज जागनी ब्रह्मांड में भी 400 साल हो गए। और आगे बताया कि दोनों पर आवरण पड़े, अक्षर ब्रह्म भी बैठे वहां। आज फरामोशी जब पड़ी तब अपने को कहाँ देखने लगे? सुंदर साजी पांचों शक्तियां जो आई ने चौथे दिन में और पांचवें दिन में, तो अक्षर की आत्म भी अंदर बैठकर देख रही है ना हमारा और धनी के बीच का लाड और प्यार क्या है। तो दोनों, दोनों को यहाँ धनी दिखा रहे हैं। एक पलक से गंगजो निकसी हुआ चौदीस पानी, उन पानी से दो पर्वत डपे दरिया लहर समान। उड मक्खी तरवर पर बैठी। क्या मक्खी? तो कि हुक्म रूपी मक्खी ये संसार रूपी वृक्ष पर, ये पेड़ पर बैठ गई। बोलत अमृत बानी। और आने के बाद ये हुक्म रूपी मक्खी, आदेश रूपी मक्खी ने क्या किया? तो कि संसार के सभी धर्म शास्त्रों, चाहे Veda से लेकर उपनिषद, दर्शन शास्त्र है, भागवत गीता, रामायण, महाभारत, पुराण संहिता, माहेश्वर तंत्र, भविष्योत्तर पुराण, जो भी धर्मशास्त्र, सब धर्मशास्त्र में हमारी साक्षियां लिखवा दी गई। बताया आगे कि बोलत और शास्त्रों के रूप में कैसी मीठी मीठी सुंदर साजी वाणी लिखी, हमारी संकेतों के रूप में साक्षियां दी गई। और बताया कि बोलत अमृतवाणी उन मक्खी को मक्खा नहीं। मतलब ये आदेश किसने किया? अक्षरातीत पर ब्रह्म ने, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा राज्य ने। तो उसके ऊपर कोई पावर है क्या? कोई शक्ति है क्या? जो आदेश करने वाले अक्षरातीत स्वयं है तो उसके ऊपर कोई नहीं है। तो ये सृष्टि ने जो गर्भ धारण किया, सृष्टि के गर्भ धारण करने के लिए यहाँ की एक है ना हमारी जो, अ, एक प्रकृति की जो लीला कि भाई पुरुष के बिना पत्नी गर्भ धारण नहीं कर सकती। तो यहाँ बताया कि उस पति के बिना ये सृष्टि ने गर्भ धारण कर लिया, मतलब ये सृष्टि की रचना हो गई।
परमात्मा ने हुक्म स्वयं किया, उस पर कोई दूसरा पावर नहीं है। तीन गर्भे गुण तीनों जाए, वो पुरुष अकेला, मतलब उसके पुत्र के रूप में कौन है? सत, रज और तम, ये तीनों गुण से सृष्टि की उत्पत्ति हुई ना। और सांख्य दर्शन में भी बताया कि सत, रज और तम ये साम्य अवस्था, जब तीनों गुणों की साम्य अवस्था हुई तब बताया, ऐसे विज्ञान की ओर देखे तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। तो अंदर बताया कि श्रोभ उत्पन्न होने लगे और जब हलचल उत्पन्न हुई तो उससे अंदर परमाणु, फिर अणु, फिर उससे तत्व, वैसे वैसे एक मोह सागर से महतत्व, महतत्व से अहंकार, अहंकार से तन्मात्राएं, वैसे आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी तत्व की रचना हो गई। तो यहाँ बताया कि तीनों पुत्र के रूप में ये तीन, तीन गर्भे गुण तीनों जो वो पुरुष अकेला, तो भी परमात्मा कैसे रहा? ये सृष्टि से परे त्रिगुणातीत है, उसको ये माया स्पर्श नहीं करेगी, वो तो उससे परे है। ब्रह्म कभी भी माया में नहीं आते। तीन गर्भे गुण तीनों जो वो पुरुष अकेला। कबीर कहे वो पद को जो बूझे सो Satguru में। कबीर जी ने क्या कहा कि वो पद को जो बूझेगा ने तो चौकस। यहाँ चिंतामणि ने सोचा कि निश्चित यही हमारे ब्रह्म स्वरूप अलौकिक महापुरुष हमारे सामने आए हैं, यही निष्कलंक बुद्ध स्वरूप है, यही हमारे महापुरुष जो हमारे Satguru ने बोला था कि जो एक अलौकिक महापुरुष के रूप में आपके सामने कोई आएगा, वो बात जो ये पार की करके और इतना नहीं ये पद को खोल कर बताएगा, उसके चरणों में आप झुकना। तो या तभी चिंतामणि सुंदर साथ जी किसके चरणों में झुक गए? श्री जी के चरणों में वो झुक गए। और झुकने के बाद अपने जो शिष्य बैठे थे ना, अपने जो शिष्य बैठे थे वहां उसके उसकी ओर संकेत करते हुए कहा कि देखो जो शब्द मैं पहले से कह रहा था ना, वो शब्द निकल आए, देखो यही ब्रह्म स्वरूप है। उसके मुख से जो अलौकिक अखंड के शब्द के वर्णन हो रहे हैं तो वही ये निष्कलंक बुद्ध स्वरूप है, आप भी उसके चरणों में आ जाइए। तो सुंदर साथ जी उसने अपने शिष्यों को भी बताया और आगे जाके बताते हैं कि चिंतामणि के अंदर इतनी तो पहचान हुई, लेकिन अपने अंदर का जो एक अहंकार है, मैंने कल भी बताया था कि एक जो सूक्ष्म अहंकार भी, अहंकार में भी सात्विक अहंकार, राजसिक अहंकार और तामसिक अहंकार, तीन प्रकार के अहंकार बताए। उसमें भी सात्विक अहंकार का भी इतना भी बीज रह जाएगा ना अंदर, तो भी धामधनी अपने चरणों में नहीं लेंगे। इतना भी अहंकार, तो यहां जब उसके अंदर कोई ऐसी आदत है, ऐसी कोई व्यसन जो देखे, तो श्री जी यहाँ चार वस्तु का निषेध कराते हैं। पीना तमाकू छोड़ दो, मांस मछली सब और सब ये कैफ परदारा चोरी न कब। तो क्या क्या बताया कि हे चिंतामणि, आपको मैं तारतम तो दूंगा, श्री जी बोल रहे हैं, लेकिन आपके अंदर और जो आदतें हैं, बुरी आदतें हैं, ये जब तक आपके अंदर से नहीं निकलेगी ने, तब लग तब तक आपके अंदर Tartam-Vani के वचन नहीं जाएंगे। ये किसको समझा रहे सुंदर साथ जी? ऐसा नहीं कि हम तम्बाकू नहीं खाते इसलिए हमारे पर हम हमको धनी मिल जाएगी, मतलब हमारे पर धनी कृपा कर देंगे। ठीक है, हम मांस भी नहीं खाते, शराब भी नहीं पीते, हम तम्बाकू भी नहीं खाते, हम पराई स्त्री को माँ भी माँ के समान मान रहे, हम चोरी नहीं करते, हम झूठ नहीं बोलते, लेकिन ऐस इतनी बातों को तो छोड़ दो, हमारे अंदर और भी कई आदतें बुरी होती है कि जब तक ये आदतें हमारे अंदर से नहीं निकलेगी, ठीक है। कल हम बच्चों को पूछ रहे थे ना कि हम समझाते तब किस किस को अंदर से क्रोध आता है, किस किस को ईर्ष्या होती है, किस किस को अंदर से द्वेष उत्पन्न होता है। तो कई बच्चों ने अंगुली ऊंची की थी कि हाँ, थोड़ी देर के लिए हमको ऐसा हो जाता है। समझ में आया? ये भी हमारे अंदर एक बुरी कुटेव है, आदत है। हमारे अंदर जो धामधनी के पाने की हमारे अंदर इच्छा है ना, तो हमारे अंदर कोई भी बुरी आदत होनी नहीं चाहिए। जब तक हमारा अंतस्करण पवित्र नहीं होगा, जब तक हमारा दिल पवित्र नहीं होगा, तब तक हमारे अंदर धामधनी की बैठक नहीं होगी। इसलिए धामधनी ने बताया, जब ये सुख अंग में आवही तब छूट जाए विकार। और आगे भी बताया, निस्दिन ग्रहिए प्रेम सो श्री जुगल स्वरूप के चरण है, निर्मल होना यही सो और धाम वर्णन। इन विध नरक से छुटिए और उपाय कोई नाही, भजन बिना सब नरक है पची पची मरिए माही। तो क्या करना चाहिए हमारे अंतस्करण को पवित्र करने के लिए? ऐसा नहीं है चिंतामणि को सिर्फ समझा रहे हैं, हमारे अंदर भी भले हमने बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त कर लिया, बहुत सिद्धियां भी प्राप्त कर ली, हमने विद्वता में भी आगे हम हैं, हमारे अंदर बहुत से गुण है, लेकिन कोई ऐसे अवगुण की एक कमी है सुंदर साथ जी हमारे अंदर, मतलब ऐसे कोई एक अवगुण है कि हमारी सब खूबियां को समाप्त कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? मान लो एक ही अवगुण, मान लो हमारे अंदर अहंकार आ गया ने, जब हमारी मैं खुदी, जब हमारी मैं खुद ही अंदर से नहीं निकलेगी ने, तब तक हमारे सब निधियां, सब गुण, सब धन अखंड का जितना भी हमने प्राप्त किया है, ये हमारे लिए सार्थक नहीं होगा। इसलिए धामधनी ने वाणी में बोला कि मैं बिन मैं मरे नहीं, मैं को मारना मैं, इन विध में को मारिए जो हुई विध इनसे। जो अंदर हमारी जो एक मैं है, मैं और मेरा, तू और तेरा हमारे अंदर कभी भी निकलता नहीं है। जो जब तक मैं और मेरा बने रहेगा और अंदर सूक्ष्म भी अहंकार बने रहेगा, तब तक धामधनी हमारे से कोसों दूर है। तो यहां भी चिंतामणि के अंदर जो अहंकार देखा तो आगे प्रकरण उतरेगा एक सुंदर साथ जी। उससे पहले चार बातों को लेकर परहेज कराया जाता है। पहला तो पीवना तमाकू छोड़ दो। तो कहीं को लगता यहाँ तो ये चल आ, मतलब नहीं है किसी के अंदर ये आदत है। हमारे गुजरात में ज़्यादा से ज़्यादा गुटखा तमाकू जिसमें निकोटीन जो कैंसर करता है, ठीक है, तो वहाँ बहुत मतलब तमाकू का सेवन होता है गुजरात में। यहाँ तो मेरे को पता नहीं कितने तमाकू का सेवन है। मांस तो मैंने बहुत Sarsawa में बहुत सी दुकानें देखी, और शराब भी, क्योंकि गुजरात में एक दारूबंदी है, शराब की बंधन है, लेकिन और स्टेटों में तो शराब भी पी जाती है। और मांस तो गुजरात को छोड़कर और जगह गुजरात में भी बहुत सी दुकानें हैं, सोफे मांस की। धामधनी ने चार बातों का परहेज ऐसा नहीं कि चिंतामणि के टाइम में ही दिया करवाया, उसको पता था कि आने वाले टाइम में भी हमारे सुंदर साथ के अंदर ये बुरी आदतें ना आए, क्योंकि वो भी एक माया में तो ये समाज में तो रह रहे हैं। तो धामधनी ने वो समय को सोचकर ये बात, चार बात का परहेज करवाया कि पीवना तमाकू छोड़ दो। तो किसी को ऐसा एक प्रश्न खड़ा होगा कि हम तमाकू तो नहीं पी रहे, क्योंकि तमाकू सिगारेट में पी जाती है, या पहले तो हुक्का आता था, यहाँ से स्मोकिंग करते थे और उसकी धुआं और कई दूर तक निकलती थी, ठीक है। आप कोई प्रदर्शनी में जाएंगे ना, कोई किले में, म्यूजियम में, तभी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऐसा लगे, गुजरात में मैं कई बार चर्चा में बोलती हूँ कि आप तम्बाकू पीना छोड़ दो, तो उस, अ, कई लोगों का प्रश्न होता है कि भाई हम तम्बाकू कहाँ पीते, हम सिगरेट नहीं पीते ना, हम बीड़ी नहीं पीते ना। तो मैंने बोला आप पीते नहीं हो तो खाते तो हो, पीते नहीं हो तो खाते तो हो। मतलब ये गुटखा का वो क्या फाकी बना के, मावा बना के खाते हैं लोग वहाँ। तो अभी मेरी एक, अ, थी, अ, शिविर, अ, गुजरात में, अ, चरोतर प्रदेश में एक प्रैक्टिकल घटना घटी, मैं इसलिए बता रही, कोई दखला दृष्टांत नहीं है, प्रैक्टिकल। अभी थोड़े टाइम पहले ही मेरी शिविर थी 5 दिन की। चरोतर प्रदेश पूरा तम्बाकू का ही खेत लगा है वहाँ, किसान लोग पूरी तम्बाकू को ही उगाते हैं वहाँ। तो मेरा जहाँ शिविर लगी थी वो तम्बाकू के खेत में ही लगी थी। तो एक दिन भैया ने बोला कि दीदी आप ऐसा करो ने, आज तम्बाकू पर लेना है थोड़ी चर्चा, मतलब ये हमारे यहाँ के बच्चे बहुत बुरी आदत में मतलब लग गए हैं, तम्बाकू का सेवन ज़्यादा मतलब कर रहे हैं। तो मैंने उ-, उसको इतना ही बोला कि पहले आप तो उगाना ही बंद कर दो, या आप इतने तम्बाकू का उत्पादन कर रहे हो और मेरे को बोल रहे हो आप तम्बाकू का मतलब उसको एक बोलो कि बच्चे के अंदर बहुत मतलब, अ, तेजी से मतलब ये पूरा, अ, गुजरात में उसका सेवन हो रहा है, तो आप ऐसा करो दीदी आज तम्बाकू पर आपको चर्चा लेनी है। मेरी आधे घंटे वहाँ चर्चा भी रही। फिर मैंने बोला कि ठीक है मैं आज चर्चा तो ले लूँगी, लेकिन आप तम्बाकू का उत्पादन ही बंद कर दो, मतलब उसको उगाना ही बंद कर दो। तो उसने बोला कि दीदी तम्बाकू में जितनी हमारी आय है, मतलब उसकी कमाई है, उसके अंदर से जो उत्पादन में पैसा मिलता है उतना पैसा कोई भी मतलब गेहूं, मूंगफली, ज्वार जो भी उत्पादन होते हैं उसमें हमारी आय नहीं है, मतलब उसमें हमारी कमाई पैसे नहीं मिलते। तो, अ, इतनी चर्चा के बाद हम थोड़े आगे गांव में गए, तो गांव में गए तो घर घर पे हमारा मतलब जाना आना रहा। तो मैंने वहाँ भी पूछा कि जाते टाइम पे मैंने खेत को मैं देख के चली, तो खेत को बाढ़ नहीं लगी थी, खेत को बाढ़ नहीं करी गई थी। बाढ़ लगती ना जो अंदर कोई प्राणी, पशु, कुत्ते, कोई गड्ढे अंदर ना घुस जाए, तो बाढ़ लगाते ना खेत को फिरती, कोई भी अन-, अंदर जब अनाज उगाते तो। तो मैंने रास्ते में पूछा, हम बाई कार जा रहे थे कि ये खेत, इतने खेत मैंने देखे हजारों किलोमीटर में, बहुत से तम्बाकू के खेत है वहाँ, खेत है। तो मैंने बोला कि बाढ़ क्यों न लगाई है? तो उसने बोला कि बाढ़ क्यों लगाए? तो मैंने बोला क्यों गधे कुत्ते कोई यहाँ नहीं आ जाते गाय भैंसे? तो उसने बोला नहीं, यहाँ कोई नहीं आते। तो मैंने बोला वो नहीं खाते तम्बाकू, मतलब और कोई चीज होती तो खा लेते। बोले नहीं नहीं नहीं, कोई प्राणी, कोई पशु, कुत्ते कोई भी नहीं खाते। तो मैंने बोला कि ये कौन खाते? तो कि एक मनुष्य खाते हैं। बोलिए श्री Prannath. देखो वहां खेत में बाढ़ नहीं है। मैंने पूछा कि किनार पर बाढ़ क्यों नहीं लगाई? तो उसने बोला कि यहाँ कोई पशु प्राणी भी खेत की ओर भी नहीं जाते, स्मेल भी नहीं लेते, ये मनुष्य खाते हैं, मानव खाते हैं। सुंदर साथ जी, मेरे को बहुत अंदर से मतलब दुख हुआ कि देखो जो प्राणी नहीं उसको मुंह में डाल रहे, पशु नहीं खा रहे, उसको मनुष्य खा रहे। ठीक है, तो शराब, मांस का सेवन, और आगे भी बताया कि सुंदर साथ जी चोरी नहीं करना। तो हमको लगेगा कि भाई हम चोरी कहाँ कर रहे हैं, हम थोड़ी किसी की घर में धाड़ और घर तोड़कर कोई हम चोरी कर रहे हैं। ये चोरी की बात नहीं है। मन, वचन और कर्म से जो हम तीन प्रकार से चोरी करते हैं ना, मन से भी चोरी नहीं करना, वचन से भी चोरी नहीं करना और कर्म से भी चोरी नहीं करना। सुंदर साथ जी, इस तीन बातों पर मैं समझाऊं तो एक घंटे और लगते। हम मन से भी चोरी कर लेते हैं, कैसे? और वचन से भी चोरी, हम किसी को कटु वचन कह देते ना, तो ये वचन कहाँ तक चलता रहता है, उसके अंदर चलता रहता है, कहाँ तक? मरते दम तक। बताया कि कई कई बार जो काटा हुआ जंगल वन भी हरा भरा हो जाता है, तलवार के घा भी एक बार उस पर सुधार आ जाता है, लेकिन कहीं का कहा हुआ जो वचन है, कटु वचन, ये कभी भी अंदर से निकलते नहीं है। तो सुंदर साथ जी, हम कैसे वचन बोले? मीठे वचन बोले, मधुर वचन बोले, हितकारी वचन बोले, सत्य, प्रिय और हितकारी। बताया ने, सत्यम ब्रुहातु प्रिय ब्रुहातु। सुंदर साथ जी, सत्य है लेकिन अप्रिय है तो भी ना बोले, प्रिय है लेकिन झूठ है तो भी ना बोले। तो सत्य, प्रिय और हितकारी। धामधनी ने वाणी में भी बताया कि मीठी जुबा मीठे वचन, मीठा रू मीठा करे प्यार, मीठी रूहे मीठे अरस को मीठा करे विचार। जाको नाम ही रसना, होसी कैसी मीठी हक, जिनकी जैसी बुजर की जुबा होसी तिन माफक, तिन माफक। क्या बताया कि सुंदर साथ की जुबान में मीठे वचन होने चाहिए, मधुर वचन, प्रेम भरे वचन जो दूसरे को आनंद प्रकट करे। यहाँ धामधनी ने हमको सुंदर साथ जी ये वचन से बताया कि सुंदर साथ जी आपकी रहनी कैसी होनी चाहिए मन वचन कर्म से, और कर्म भी हमारा कैसा होना चाहिए। हम कभी भी पाप न करें अपने कर्म से, हाथों से कभी भी पाप, पाप ना करे, मन से भी पाप ना करे, वचन से भी पाप ना करे। कई बार हम सुंदर साथ जी मन से पाप कर लेते हैं, ठीक है हम अमृतसर वाघा बॉर्डर पर तो नहीं गए या असम की बॉर्डर पे नहीं गए, लेकिन यहाँ बैठे बैठे हम कितने लोगों को मार देते हैं मन से। या किसी ने हमको थोड़े टाइम पहले कोई कटु वचन कहे, ये हमारे सामने से पास हुआ तो हमारे अंदर फिर एक ईर्ष्या की अग्नि जलने लगी ने। सुंदर सा जी ईर्ष्या की अग्नि है ना जो हमारे अंदर जल रही है ना, ये ईर्ष्या की अग्नि हमको तो दुखी करती है, स्वयं को तो जला रही है, लेकिन दूसरे को भी दुखी करती है। पता है, पहले हमारा नुकसान वो करती है। तो जैसे वो पास हुए तो हमारे अंदर फिर ज्वाला प्रकट हुई और हमने क्या किया, अंदर से मार दिया। हाथ से चा, चाटा नहीं मारा, अंदर से मार दिया, तो हमने मन से पाप कर लिया। ठीक है, वैसे हम वचन से भी पाप को, किसी को कटु वचन कह के भी पाप कर लेते हैं, कई बार कर्म भी ऐसे हाथों से कर लेते हैं। तो यहाँ बताया कि मन वचन कर्म से झूठ नहीं बोलना, चोरी भी नहीं करना। आप समझते हैं, आप जानते हैं, आपने पढ़ा भी है कि दस धर्म के लक्षण हैं, उसमें अस्तेय जो चौथा लक्षण है चोरी, उसमें भी हमने द्रौपदी के स्वामी जी ने कई प्रमाण दे के बताया किस किस ने चोरी की। कृष्ण जी से भी एक भूल हो गई, द्रौपदी से भी भूल हो गई। देखो महाभारत का कितना बड़ा युद्ध हुआ जिसमें सुंदर सा जी बहुत लाख सैनिक मर गए एक द्रौपदी के कहने पर कि अंध के पुत्र अंधे ही है। इतने बोलने पर इतना बड़ा महाभारत हुआ। तो हम तो एक हल्के से ले लेते हैं, सामान्य से ले लेते हैं, हमने तो इतना ही बोला, क्या ज्यादा थोड़ी बोला है। लेकिन कितना महाभारत। ऐसे एक द्रौपदी की तरह सीता रामायण में राम लक्ष्मण को इतना ही बोल दिया कि तू अप, मेरे को अपनी पत्नी बनाना चाहता है, इसलिए वहां जा नहीं रहा है। देखो कितना राम रावण का युद्ध खेला गया। सुंदर साथ जी इतना बोलने पर बहुत बड़ा हमारा बुरा, मतलब बहुत बड़ा वो एक काम हो जाता है जिस जिस कभी भी हमने मन में सोचा ही नहीं है।
तो मन वचन कर्म से कभी भी झूठ ना बोले, चोरी ना करे। ये चार बातों का परहेज चिंतामणि को नहीं करवाया, आज हम सबको करवा रहे हैं। बोलिए श्री Prannath प्यारे कीजिए। सुंदर साथ जी, हमारे अंदर भले ठीक है मांस की, शराब की या तंबाकू की आदत नहीं है, लेकिन अंतिम चोरी और झूठ बोलना, हम हम हर एक कदम पर हमारे मन के जो अंदर विचार है उठ रहे, कई कल्पनाएं उठ रहे और हमारे अंदर से कई हमारे हाथों से बुरे काम हो जाते हैं, कई गलत हम सोच भी लेते हैं, तो उससे हम बचना चाहिए। और धामधनी ने और आगे रात को एक किरंतन उतारा। किरंतन ने हम, किरंतन के भाव आपने अभी भी सुना कि सुनो रे सत के बंजारे, सुनो रे सत के बंजारे, कहूँ एक बात समझाई, सुनो रे सत के बंजारे। या फंद बाजी रची माया की, या में सब कोई रया उर जाए, या में सब कोई रया उर जाए। लोक लाज मरी यादा छोड़ी, तब ज्ञान की पदवी पाई, तब ज्ञान की पदवी पाई। एक आग जो छोटी बुझाई तो दूजी मोटी लगाई, सुनो रे सत के बंजारे, सुनो रे सत के बंजारे। सुंदर साथ जी, ये किरंतन ठट्ठा नगर में रात को उतरता है श्री जी के सुंदर साथ जी दिल से, इंद्रावती के धाम दिल से, और सुबह को चिंतामणि आकर वो पढ़ता है और यहाँ धामधनी उसका भाव बताते हैं कि हे सत्य के बंजारे, मतलब बंजारे व्यापारी, हे सत्य के व्यापार करने आ-, करने के लिए आने वाले, हे मेरे प्राणाधार सुंदर साथ जी, तुम सत्य का व्यापार करने के लिए यहाँ आए हो। ये झूठ की बाजार नहीं है, झूठ का व्यापार करने के लिए नहीं आए हो। आप सत्य जो चाहते हो ने तो शब्द को चिन्हो, बताया ने, सत्य चाहो तो शब्दा चिन्हो। तो ये अखंड ब्रह्मवाणी, ये Tartam-Vani के शब्द को चिन्हो, मतलब पहचानो, ओलखो। क्या कहना चाहते हैं कि पूरी जो संसार की एक माया जाल रची है, इसमें से कोई अभी तक छुट नहीं पाया है।
पहले प्रकरण में बताया माया के रास ग्रंथ के कि सोहेली થઈ તમ થકી એને કોઈ ઓળખતું નથી, સુખદેવે તો કંઈક કથી પણ બીજા રહ્યા मथी मथी। ये माया को पार अभी तक किसी ने नहीं पाया है। आज धामधनी अपारे पर अपार मेहर करके सामने आए हैं और हम क्या कर रहे हैं? हम पर्दा कर रहे हैं। समझ में आया? सुंदर साथ ये चिंतामणि को नहीं समझा रहे, हमको समझा रहे। या चिंतामणि की बात को माध्यम बनाया, उसको माध्यम बनाया कि चिंतामणि आपने संसार परिवार को छोड़ा, लोक लाज मर्यादा मतलब परिवार की जो मान मर्यादा लज्जा शर्म थी वो छोड़ दी, ठीक है, अपने परिवार रिश्तेदार बाल बच्चे को छोड़ दिया और एक आग तो छोटी बुझा दी परिवार की संसार की, लेकिन गद्दीपति आचार्य बनकर एक दूसरी बड़ी आग लगाई है। आपको पता है कि आपके अंदर जो एक ज्ञान के अहंकार की, आपको ऐसा है कि मैं इतना बड़ा ज्ञानी हूं, मैं इतना बड़ा धनवान हूं, मैं इतना बड़ा विद्वान हूं, जो आपके अंदर ये कई कई प्रकार की आगे जो जलती रहती है, तो यहाँ चिंतामणि को बताया कि हे चिंतामणि, आपके अंदर जो मान प्रतिष्ठा और एक गद्दी और सत्ता की जो एक अंदर एक अहंकार है, ये अहंकार को छोड़ दो। ठीक है, आपने ये आग तो बुझा दी है, लेकिन दूसरी गद्दीपति आचार्य की बड़ी लगाई है। तो यहाँ उसको समझाते समझाते इसलिए कि दो कि जूठी छूटे साची पाइए, Satguru लीजिए रिजाई। सुंदर साजी धाम धनी को रिझाना है तो बस अपने दिल में जो भी विकार है, धामधनी की बैठक तब बनेगी क्योंकि आहार शुद्ध सत्व शुद्धि। जब तक हमारा आहार शुद्ध नहीं बनेगा तब तक हमारे चित्त के संस्कार नहीं हटेंगे। जब तक हमारा आहार शुद्ध नहीं बनेगा तब तक हमारी बुद्धि निर्मल नहीं होगी, क्योंकि चित्त के संस्कार पर ही तो मन काम करता है। तो हमारे संस्कारों को हटाने के लिए हमारा आहार अल्पाहार, आठ नियम में बताया ना, अल्प आहार और सतोगुण की वृद्धि कैसे होगी। तो धामधनी चिंतामणि के प्रसंग से हम सबको समझा रहे हैं कि सुंदर साथ जी, हमारे अंदर जो भी है ईर्ष्या, द्वेष, तृष्णा, अहंकार, ये सब आग को धामधनी की शीतल वाणी से बुझा दो और ये बुझाने के बाद ही आपको धामधनी के चरण प्राप्त होंगे। और ये कैसे बुझेंगे? तो कि एक ही ध्यान रूपी अग्नि है। ओशो ने, रजनीश ने भी बोला कि एक ही ध्यान रूपी अग्नि है कि आपके सब जो कूड़े अंदर है ना, कचरे, जितने भी विकार के कचड़े हैं, कूड़े हैं, एक ही धूप जो माचिस की तिली है उससे आप एक ही तिली जलाओ तो आपके पूरे कूड़े जल जाएंगे। लेकिन जब तक हम ध्यान नहीं करेंगे तब तक हमारा काम नहीं बनेगा। तो हम बस आधे घंटे से शुरू करें, बीस मिनट आधे घंटे से एक घंटे और आगे जाए। तो यहाँ चिंतामणि के प्रसंग से सुंदर साजी समझाया और चिंतामणि ने बोला कि धामधनी आपकी ज्ञान रूपी लाठी से मेरे अंदर बैठे हुए काले कुत्ते, अहंकार रूपी काले कुत्ते को बोलते ना, मैं अद्वैत की लाठी हाथ में लेके सब साथ को प्रणाम। तो यहाँ बोला कि मेरे काले कुत्ते मेरे अंदर अहंकार रूपी बैठे ने, उसको अपनी ज्ञान रूपी लाठी से मार दो। मैं आज से आपके चरणों में समर्पित हो रहा हूं। मेरा सर्वस्व समर्पण श्रद्धा निष्ठा के साथ, मेरा अपने का कुछ नहीं, बस मैं आपके चरणों में समर्पित कर रहा हूं। और अपने हजारों शिष्यों के साथ उसने तारतम ले लिया। सुंदर साथ जी, उसके बाद एक प्रसंग यहाँ रह जाता, लेकिन साढ़ा पाँच बज गए, ये प्रसंग अभी नहीं ले पाएंगे, कोई बात नहीं, हम कल लेंगे। तो सुंदर साथ जी, इस प्रसंग को हम यहाँ ही छोड़ेंगे। और माता जी की इच्छा है, ठीक है, मैं चौपाई पहली बोलती हूँ, अंतिम की दोहराती हूँ। कल में हमने पहली बोली थी और अंतिम वाली दोहराई थी, आज कोई बात नहीं, हम कल भी तक खोल के ही दोहराएंगे। तो आज हम ये चौपाई दोहरा देंगे सुंदर साथ जी। इन समय में चर्चा बड़ी जो होवे तीता, साथ की आमदानी हुई बड़ी इन बखत। हुई बड़ी इन बखत। बोलिए Shri-Prannath प्यारे Satguru महाराज।